क्यों गिर रहा है स्टॉक मार्केट? दोस्तों आज दूसरा दिन है जब स्टॉक मार्केट में एक ज़बरदस्त आप कह सकते हैं फॉल हो रही है। और क्या रीज़न है इस गिरावट के? देखिए, आप अभी तक नेट में काफ़ी सर्च कर चुके होंगे कि रीज़न क्या है। मैं आपके साथ रीजंस थोड़े डिस्कस करूंगा, प्लस एक चीज़ समझाऊंगा, एक जियोपॉलिटिकल सिचुएशन जो जिसकी बात शायद बहुत कम लोग कर रहे हैं दोस्तों, ठीक है। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, कुछ बहुत अच्छा आपको सीखने को मिलेगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है AmitabhMishra. आज बात करने वाला हूं स्टॉक मार्केट की गिरावट पे। दोस्तों देखिए, अभी तक आपको समझ में आ गया होगा कि बाजार में गिरावट जो हो रही है वो हमारे कारण नहीं हो रही है, वो हो रही है यूएस में जो बॉन्ड यील्ड है 1.87% तक चली गई है दोस्तों, जो कि कहना चाहिए बहुत ज़्यादा हाई है। और ये जो अचानक से जो तेज़ी आई है ना दोस्तों, उसका सबसे बड़ा रीज़न क्या है? सबसे बड़ा रीज़न है दोस्तों इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन यूएस में 45 साल का रिकॉर्ड तोड़ चुका है। आप देखिए टर्की का हाल देखिए, टर्की की हालत लगातार बद से बदतर होती जा रही है दोस्तों। श्रीलंका को अभी-अभी हमने 500 मिलियन डॉलर की क्रेडिट लाइन दी है दोस्तों, क्योंकि उनके पास तेल तक खरीदने के पैसे नहीं है। और इससे पहले भी आपने सुना होगा कि जो श्रीलंका है वो ईरान से तेल के बदले पैसे नहीं देने वाला, कहना चाहिए कुछ बार्टर सिस्टम से तेल के बदले कुछ और वो उनको प्रोवाइड करेंगे ताकि उनके पास तेल आए। देखिए ये सब चीज़ें ना एक सिचुएशन ये समझा रही हैं कि जो पूरी वर्ल्ड है इस वक्त थोड़ी सा दोस्तों कहना चाहिए जियोपॉलिटिकली अनस्टेबल चल रही है। यूक्रेन का हाल आप देख रहे हैं और आप देखिए कजाकिस्तान का हाल आपने देखा ही, अभी अभी उसकी ऑयल फील्ड, जो कहना चाहिए वर्ल्ड की one of the biggest oil field है, कुछ तीसरा है चौथा रैंक है, वहां पे भी अटैक हुआ था जब यूक्रेन का, जब कजाकिस्तान में कहना चाहिए अनरेस्ट पैदा हुआ था। रशिया ने वहां अपनी मिलिट्री भेजी तो चीज़ें जाकर के थोड़ी स्टेबल हुई। आपने देखा होगा यूएई के जो कहना चाहिए ऑयल टैंकर है उन पे ड्रोन से अटैक हुए, उसके बाद से हूतीस पे ड्रोन अटैक शुरू कर दिया सऊदी अरेबिया ने। देखिए ये सब ही है ना, क्रूड ऑयल ये इतनी तेजी से बढ़ाया जा रहा है उसको जिसकी कोई सीमा नहीं है। Eighty, eighty six percent, eighty, eighty six dollar प्रति बैरल की दर पे इसकी क्रूड ऑयल बढ़ रही है। और मैं आपको बता दूं, अगर ऐसा ही चलता रहा जल्द से जल्द जो क्रूड ऑयल है सौ डॉलर को भी टच कर देगा दोस्तों। और ये एक इमर्जिंग इकोनॉमी इंडिया, इसके लिए बहुत ज़्यादा बुरी खबर है दोस्तों। और ये बात कौन समझ रहा है? यूएस कहना चाहिए, जो यूएस में जो रिजर्व बैंक में कहना चाहिए रिजर्व बैंक टाइप का जो उनका कहना चाहिए सेंट्रल बैंक है वो। और उन्होंने पहले ये गाइडलाइन दी थी कि भाई हम इस साल ना एक धीरे स्टैगर्ड वे में जो बॉन्ड यील्ड है उसे बढ़ाएंगे, लेकिन जिस तरह के इन्फ्लेशन के डेटा डरा रहे हैं दोस्तों और जिस तरह से क्रूड ऑयल की कीमत लगातार बढ़ रही है, इन्फ्लेशन का डर बहुत ज़्यादा सता रहा है। और इसके कारण बाजार में एक प्रोस्पेक्टस ये बन रहा है कि भैया जो, जो यील्ड है उसको जो बढ़ाने की जो तेज़ी है वो और ज़्यादा जल्दी होने वाली है। और वही उसी का रिएक्शन है कि जो अमेरिका की स्टॉक मार्केट आप देख रहे होंगे दो दिन से बहुत ज़्यादा लाल निशान पे है। और थैंक्स टू ग्लोबलाइजेशन यूएस के मार्केट को छींक भी आती है ना दोस्तों, हमारी हालत खराब हो जाती है, हमें मलेरिया हो जाता है, डेंगू हो जाता है एक साथ सब, और वही हालात हमारे बाजारों में देख रहे हैं। तो क्या बहुत ज़्यादा डरने की चीज़ है? क्योंकि जो मैंने आपको बताया पूरे जियोपॉलिटिकल सिचुएशन में, उसमें एक चीज़ समझ में आ रही है कि क्रूड ऑयल के दाम जल्दी से घटने वाले तो नहीं है। ओपेक नेशन ने भी कह दिया है कि भाई हमारी तरफ से जितनी चीज़ें हो सकती थी हमने किया है क्रूड ऑयल के दाम को स्टेबल करने में। और अब दोस्तों अगर आपको पता हो ना हो, यूएस, चाइना और इंडिया ने कहना चाहिए अपने ऑयल रिजर्व्स के भी एक हिस्से को लगातार मार्केट में फ्लो कर दिया था ताकि क्रूड ऑयल का दाम थोड़े स्टेबल हो सके। उसका भी कोई असर नहीं हुआ, वो भी एक फील्ड हो गया दोस्तों। इसीलिए अब वो भी कहना चाहिए जो ये जो तीन देश हैं मिलके, ये अब अपने रिजर्व्स को भी नहीं निकालने वाले दोस्तों। इसीलिए मैं आपको समझा रहा हूँ कि इन्फ्लेशन आने वाले समय में, और ये मैं बहुत पहले से आपको बता रहा था, जिस तरह से डॉलर छापे हैं यूएस ने, उसका खामियाजा आज नहीं तो कल भुगतना पड़ता, और वो अब हम भुगत रहे हैं। और उसका सबसे बड़ा रीजन है दोस्तों, अब बॉन्ड यील्ड को बढ़ाना पड़ रहा है, बॉन्ड यील्ड को। और इसी कारण है जो पैसा है वो इमर्जिंग इकोनॉमी लाइक इंडिया वहाँ से निकाल के लोग निकाल ले जा रहे हैं दोस्तों। और आप देख रहे होंगे एफ आई आई की लगातार बिकवाली हो रही है, पिछले तीन महीने में हुई थी, बीच में थोड़ा रुकी थी, बट अब डर ये है कि वापस से शुरू हो जाएगी। तो क्या सेल कर दे सब कुछ? देखिए दोस्तों, ये होता है मौका स्टैगर्ड इन्वेस्टिंग का। और देखिए स्टैगर्ड इन्वेस्टिंग ऐसी ही की जाती है। क्यों? क्योंकि बाजार दोस्तों न्यूज़ हमेशा साल में कहना चाहिए बारह महीनों तक, बारह महीने होते हैं और बारह महीने कोई ना कोई न्यूज़ आती रहेगी। एक इन्वेस्टर्स को, जो एक इन्वेस्टर होता है वो ये सब चीज़ों का दोस्तों मौका खोजता है। आप देखिए एल एन टी जो एल टी टी एस है, L N T technology services, इतने अच्छे रिजल्ट के बावजूद शेयर में गिरावट हुई, वो शेयर दे रहा है खरीदारी का मौका, मौका। एच सी एल टेक में गिरावट हुई, वो दे रहा है खरीदारी का मौका। दोस्तों शेयर्स अगर अच्छे गिरते हैं तब उसमें मौका होता है खरीदारी का। और देखिए बाजार का भी वही है। देखिए ग्रोथ स्टोरी इंडिया की तो इंटैक्ट है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। आने वाले कम से कम पाँच से दस साल दोस्तों इंडिया को एक ज़बरदस्त ग्रोथ ट्रेजेक्टरी में लेके जाएंगे, लेकिन थोड़े बहुत हिकअप्स जो कहना चाहिए कम ज़्यादा थोड़ी निगेटिविटी ये आती ही रहेगी। हमने कोरोना वायरस जैसे पेंडेमिक जैसी खतरनाक महामारी से भी दोस्तों अपने आप को बचाया है, और वहाँ से आपने देखा स्टॉक मार्केट ने क्या जंप दिया है। मैं ये नहीं बोलता कि इस MarketCrash होगा, लेकिन हाँ दोस्तों कुछ आप कह सकते हैं टेन टू फिफ्टीन परसेंट का अगर मार्केट में करेक्शन आता है और वो आ सकता है, ठीक है, तो वो एक मौका होता है खरीदारी का दोस्तों। इसीलिए कैश में रहिए थोड़ा सा। अच्छे स्टॉक को कहना चाहिए दोस्तों आराम से इत्मीनान से एक्यूमुलेट कीजिए, हड़बड़ाइए नहीं। वो स्टॉक जो बहुत ज़्यादा भाग चुके हैं वो दोस्तों उनके चांसेस ज़्यादा हैं गिरने के। और आप देखिए केमिकल स्टॉक में इसलिए बहुत ज़्यादा गिरावट ऑलरेडी हो रही थी दोस्तों।
वो स्टॉक एचसीएल टेक इतने हाई पीस में थे दोस्तों, उसमें इतने ज़्यादा उनको हाई वैल्यूएशन थे मिले हुए थे शेयर्स को, इसीलिए थोड़ा सा भी प्रॉब्लम के शेयर में आया, गिरावट हुई। और बाजार का भी यही था, ज़बरदस्त वैल्यूएशन में एक ज़बरदस्त रैली आपने फिर से देखी होगी, जब बाजार लगभग 16,800-900 के आसपास गया, वहाँ से एक मंथ में वापस से वहीं आके खड़ा हो गया था, उसी के आसपास जहाँ से गिरावट शुरू हुई थी। तो दोस्तों ये जो निगेटिविटी है इन्फ्लेशन की, ये थोड़ा डराएगी, थोड़ा इसमें गिरावट होगी, एफ आई आई माल निकालेंगे, लेकिन वही समय होगा आपके और मेरे जैसे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स को इस शेयर में एंट्री करने का, इन बाज़ारों में एंट्री करने का। अच्छे स्टॉक को अच्छे रेट में मिल रहे हैं, आराम आराम से इत्मीनान से खरीदने की कोशिश कीजिए, हड़बड़ाइए नहीं, कैश है स्टैगर्ड वे में खरीदारी कीजिए। हर टेन टू ट्वेल्व परसेंट की है ना खरीदारी गिरावट में एक अच्छे स्टॉक की एक्यूमुलेट कीजिए। अपने रिस्क रिवॉर्ड रेशियो को समझिए, कौन से स्टॉक आपके लिए हैं, कौन से स्टॉक आपके लिए नहीं है, ये आपको समझना पड़ेगा। क्योंकि दोस्तों हर स्टॉक ग्रोथ स्टॉक नहीं होता, कुछ स्टॉक डिविडेंड होते हैं, कुछ आपके पोर्टफोलियो को हेज के लिए यूज होते हैं, ये आपको समझने पड़ेंगे। और दोस्तों ये सब चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस हमेशा करते रहूँगा, और ऐसे डिस्कशन को आपके नोटिफिकेशन बार में पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरी ये बातें पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। और दोस्तों ये इस वीडियो का अंत है, यहाँ तक जुड़े धन्यवाद, जय हिंद।